अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, Asfaz Home Cooking में आपको वेलकम करती हूँ। आज मैं आपके साथ instant Rasmalai की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे बनाना बेहद आसान है और ये बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। तो चलें देखते हैं इसको मैंने किस तरह से बनाया है। ये ब्रेड के दो स्लाइसेस हैं जिसका मैं ब्रेड क्रम्स बना लूँगी। इन स्लाइसेस को मैं छोटे पीसेस में कट कर लूँगी, इस तरह से तोड़ लेंगे और इसको मिक्सी के जार में डाल देंगे। इस तरह से दूसरी ब्रेड के स्लाइस को भी हम इस तरह से कट कर लेंगे। या बारीक मैंने ब्रेड क्रम्स रेडी कर लिए हैं, इसको मैं एक साइड पे रखूँगी जब तक हम दूध बॉयल कर लेंगे। ये एक लीटर दूध है जिसको मैं बॉयल कर लूँगी और साथ ही साथ मैं इसमें इलायची ऐड कर दूँगी, हरी इलायची है ये दो अदद। दूध में बॉयल आ चुका है तो इसमें चीनी ऐड कर देंगे। मैं सिक्स टेबल स्पून चीनी इसमें ऐड कर रही हूँ, अपने टेस्ट के मुताबिक ऐड कीजिएगा। चीनी ऐड करने के बाद इसको डिज़ोल्व करेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। चीनी अब इसमें डिज़ोल्व हो चुकी है तो अब हम इसमें ड्राई मिल्क पाउडर ऐड कर देंगे। ये three tablespoon dry milk powder है, इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है दूध में। ये मैं ऐड कर दूँगी इसमें भर के। मिक्स कर लेंगे इसको अच्छी तरह से ताकि इसके कोई लम्स ना रहें दूध में। साथ ही साथ जो हमने क्रम्स बनाए थे दो ब्रेड के, वो भी इसमें ऐड कर देंगे। मैं फोर टेबल स्पून इसमें ऐड कर रही हूँ। ये मैंने इसलिए ऐड किए हैं इसमें कि इसमें खोए वाला टेस्ट आ जाएगा, थोड़ा सा ये थिक भी हो जाएगा। साथ ही साथ ये कॉर्न फ्लावर इसमें ऐड कर देंगे, वन टेबल स्पून है। कॉर्न फ्लावर ले लें या आप कॉर्न स्टार्च ले लें, एक ही बात है। इसको आप मिक्स कर लेंगे थोड़े से पानी के साथ और दूध में ऐड कर देंगे। मुझे दूध थोड़ा सा पतला लग रहा था, इसको मैंने थिक करने के लिए यूज़ किया है। केवड़ा एसेंस के टू ड्रॉप्स हम इसमें ऐड करेंगे। टू आपकी मर्ज़ी है, आप इसको ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर लें, अदरवाइज़ ये ऑप्शनल है। मगर इसके साथ बहुत अच्छा फ्लेवर आया था Rasmalai का। एक से दो मिनट तक इसको कुक करेंगे, इसको थिक करना है हमने अभी। एक से दो मिनट कुक करने के बाद हम फ्लेम ऑफ कर देंगे, इसको हम ठंडा कर लेंगे रूम टेम्परेचर पर। अब ये ठंडा हो चुका है और आप देख लें इतना थिक है और इतना थिक ही हमको चाहिए। साथ ही साथ मुझे Rasmalai के लिए हमें ब्रेड चाहिए थी, तो मैंने ये थोड़ी सी ब्रेड ले ली है। जितनी आपको रिक्वायर्ड है आप उसके हिसाब से आप Rasmalai बना सकते हैं। मैं इसको दरमियान से सर्कुलर शेप में कट कर लूँगी। मैं गिलास से कट कर रही हूँ, आप किसी भी ढक्कन से या आप किसी भी कटर से आप इसको कट कर सकते हैं। मुझे ये वाला साइज़ गिलास का सही लग रहा था Rasmalai के हिसाब से, तो इसलिए मैंने इस गिलास को लिया है। इस तरह से हम सारे ब्रेड के स्लाइसेस को कट कर लेंगे।
अब वो डिश जिसमें हमने सर्व करना है तो उसको, उसमें हम थोड़ा सा दूध पोर कर देंगे। दूध के नीचे लेयर हम इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि अभी हमने यहाँ पे ब्रेड रखनी है तो नीचे से भी वो अच्छी तरह से सोक हो जाएंगी। अब ये जो इलायची नज़र आ रही है इनको हम निकाल देंगे। अब ये जो हमने ब्रेड कट करके रखी हुई थी ये भी हम हम इसमें लगा देंगे सारी, जितनी इस डिश में आएंगी हम उस हिसाब से लगा देंगे और ऊपर से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छी तरह से इस दूध को सोक कर लें। सारी ब्रेड हम इस तरह से लगा देंगे और ऊपर से भी हम दूध थोड़ा सा पोर कर देंगे ताकि ये अच्छी तरह से ऊपर से भी सोक हो जाए और बिल्कुल इक्वल फ्लेवर आ जाए सब तरफ से। सारी ब्रेड के ऊपर हम इस तरह से दूध पोर कर देंगे इस तरह से। साथ ही साथ इसको हम गार्निश कर देंगे एक पिस्ता और बादाम के साथ। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार सी Rasmalai रेडी हुई थी। बिल्कुल फ़र्क पता नहीं चल रहा था, ये बाज़ार जैसी बिल्कुल रेडी हुई थी और झटपट रेडी हो गई थी। आप मेहमानों के लिए इसको बनाकर सर्व कर सकते हैं, ख़ुद अपने लिए भी बनाएं, इंजॉय करें। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें। इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी के साथ दोबारा आऊँगी, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।